हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने बात की थी अपक्षय के बारे में और उसी में अपरदन के बारे में भी हम लोगों ने एक ओवरव्यू ले लिया था। आगे भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे, अपरदन के बारे में भी जानेंगे, लेकिन आज की इस क्लास में हम लोग प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के बारे में बात करेंगे। और याद रखिए, ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और आपके स्टेट PCS, और स्टेट PCS जब कहते हैं ना तो UPSC की तरह हर राज्य अपने यहाँ स्टेट PCS का एग्जाम करवाता है, तो वो भी शामिल हो जाते हैं, चाहे यूपी PCS हो, बिहार PCS हो, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड या मध्य प्रदेश PCS हो, तो इन सब के लिए भी ये क्लासें महत्वपूर्ण है। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या वन डे एग्जाम के लिए भी ये क्लासें महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा, आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे स्कूल टाइम में हो आप लोग, कॉलेज लाइफ में हो, या आप देखिए आप लोग किसी वनडे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, वो चाहे सेंट्रल लेवल हो, स्टेट लेवल हो, उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए और उसका सिलेबस उठा के देखिए। अगर आपके एग्जाम में भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो ये सभी क्लासें आप लोगों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। और इसके लिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, जिसमें UPSC और आपके स्टेट PCS प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस कवर मिल जाएगा। वहां जाकर आप लोग एक एक क्लास को देख सकते हैं, चाहे वो संविधान की हो, इतिहास की हो, भूगोल की हो, या अर्थव्यवस्था की हो, या विज्ञान की हो। और इस प्लेलिस्ट सूची का नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। अब हम लोग बात करते हैं प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के बारे में। सबसे पहले आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा, ये प्लेट होती क्या है? दूसरा आपके मन में आ रहा होगा, ये विवर्तिक सिद्धांत क्या है? तो आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक map देख रहे हैं और इसमें आप लोगों को दिखाई दे रहा है क्या? देखिए, एक यूरेशियन प्लेट हो गई, अफ्रीकन प्लेट हो गई, अफ्रीकी प्लेट, या आप देखिए दक्षिण अमेरिकी प्लेट और उत्तरी अमेरिकी प्लेट, इसे आप लोग अमेरिकी प्लेट के नाम से भी कह देते हैं। ये प्रशांत महासागरीय प्लेट हो गई, अंटार्कटिक प्लेट हो गई, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट हो गई, जो आप, आप अपना भारत देखते हैं आप लोग, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में आपको देखने को मिलेगा, इसे इंडियन प्लेट भी आप लोग कह देते हैं। और ये पृथ्वी आप लोगों को दिखाई दे रही हमारी प्यारी पृथ्वी, यहाँ आप लोग समझिए प्लेट सबसे पहले किसे कहते हैं उसे जान लीजिए।
मान लीजिए कि ये पूरी पृथ्वी है गोल एक तरह से, और इसका एक भाग हम लोग काट के एक तरह से इस तरह से आप लोग देख लीजिए पृथ्वी का एक भाग हो गया, ठीक है। तो ऊपर आप लोग देखेंगे ये क्या है, ऊपर वाला भाग ये ऊपरी क्रस्ट हो गया, ठीक है। और नीचे आप देखेंगे नीचे निचला क्रस्ट हो गया। फिर आप लोग देखेंगे यहाँ ऊपरी मेंटल हो मेंटल हो गया, फिर निचला मेंटल हो गया, फिर आप देखेंगे बाह्य क्रोड हो गया, फिर आंतरिक क्रोड हो गया। और देखिए ऊपरी क्रस्ट और निचले क्रस्ट को एक लाइन आप देखेंगे क्या करती है, अलग करती है, जिसे आप लोग कॉनराड असंबद्धता कह देते हैं। और इसी तरह से आप देखेंगे निचले क्रस्ट को और ऊपरी मेंटल को अलग करती है, एक लाइन खींची होती है, उसे आप लोग क्या कह देते हैं, उसे कहते हैं मोह बिसिक असंबद्धता। और ऊपरी मेंटल और निचले मेंटल को एक लाइन अलग करती है, जिसे आप लोग रेफिटी असंबद्धता कहते हैं। और इसी तरह से निचले निचला मेंटल और बाह्य कोड को एक लाइन, एक क्षेत्र आप देखेंगे क्या करता है, अलग करता है, उसे गुटेनबर्ग असंबद्धता कहते हैं। और आंतरिक कोड और बाह्य कोड को आप लोग जिस लाइन के द्वारा अलग होती है एक तरह से, जिस सीमा के द्वारा, उसे लेहमैन असंबद्धता कह देते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा। पिछली क्लास में आप लोगों ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना जब हम लोग पढ़ रहे थे उसमें हम लोगों ने विस्तार से इस पर चर्चा भी की हुई है। और गहराई आप सभी जानते हैं, ऊपर से भूपर्पटी से नीचे तक जाए आंतरिक कोण तक तो 6371 किलोमीटर लगभग देखने को मिलेगी। तो अब बात आती है प्लेट की, किसकी अब आती है प्लेट किसे कहते हैं? तो आप देखेंगे क्रस्ट यानी क्रस्ट और ऊपरी मेंटल, ये ऊपरी क्रस्ट हो गई, और क्रस्ट और ऊपरी मेंटल की ऊपरी परत से निर्मित 5 किलोमीटर से लेकर बी दो सौ किलोमीटर की मोटाई की जो ठोस परत है, यानी कि स्थल मंडल के बेहद भाग को प्लेट कहते हैं। समझ में आ गया? क्रस्ट और ऊपरी मेंटल की ऊपरी परत से निर्मित 5 किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर की मोटाई की ठोस परत जो देखते हैं, स्थल मंडल के बेहद भाग को प्लेट कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेट कहते हैं। और पृथ्वी का स्थलीय दृढ़ भूखंड ही प्लेट कहलाता है और यह कई खंडों में विभाजित होता है जो महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट से निर्मित होता है। तो ये तो कहानी हो गई किसकी? प्लेट की। किसकी? प्लेट की। अब आप लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा ये विवर्तनिक क्या होता है, इसे आप लोग इंग्लिश में टेक्टोनो टेक्टोनिक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? टेक्टोनिक भी कहते हैं। तो स्थलमंडल के ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज संचलन के कारण स्थलमंडल पर होने वाले विशाल पैमाने पर परिवर्तन को आप लोग विवर्तनिक कहते हैं या टेक्टोनिक कहते हैं। जैसे पर्वतों का निर्माण हो गया, महासागरों का निर्माण हो गया, महाद्वीपियों महाद्वीपियों का विकास हो गया, भ्रंश, बलन, गर्त, भूकंप, ज्वालामुखी इसके ही एक तरह से उदाहरण है। ठीक है। और पृथ्वी की आंतरिक संरचना में पृथ्वी के ऊपरी परत भूपट्टी और ऊपरी मेंटल को मिलाकर ही आप लोग स्थल मंडल कह देते हैं। क्या कह देते हैं? स्थल मंडल कह देते हैं।
और प्लेट विवर्तन विवर्तनिक सिद्धांत एक भौतिक भूगोल का एक ऐसा सिद्धांत है जिसमें पृथ्वी पर विभिन्न उच्चावच और विवर्तनिक घटनाएं जैसे भ्रंश, बलन, भूकंप, ज्वालामुखी, गर्द, बलन आदि की उत्पत्ति और विकास को विस्तारपूर्वक व्याख्या एक तरह से देता है। और इसका विकास अगर आप देखें तो उन्नीस सौ सड़सठ में मैकेंजी, पार्कर और मॉर्गन ने अपने स्वतंत्र रूप से उपलब्ध विचारों को सम्मिलित करके वैज्ञानिक आधार पर एक सर्वसामान्य सिद्धांत प्रस्तुत किया और जिसे ही आप लोग प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत कह देते हैं। और प्लेट शब्द का प्रथम बार प्रयोग कनाडा के भूवैज्ञानिक टूजो विल्सन के द्वारा दिया गया था। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो ये इन्हीं प्लेटों के बारे में हमें अध्ययन करना है एक तरह से। ये प्लेट मान लीजिए आप लोग, भूकंपनीय कंपनीय घटनाओं और ज्वालामुखी उद्भेदन विवर्तन की समस्त क्रियाएं भूगर्भिक काल के विभिन्न युगों में निर्मित पर्वतों की उत्पत्ति और महाद्वीपों, महासागरों की उत्पत्ति के विषय में विशद ज्ञान प्राप्त करने के लिए पट्टिका अथवा प्लेट विवर्तिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। यानी कि आप देखिए कि पर्वतों के बारे में और महाद्वीपों, महासागरों की उत्पत्ति के विषय में हमें विस्तार से जो ज्ञान प्राप्त करना है उसी को आप लोग प्लेट विवर्तिक सिद्धांत का प्रतिपादन उसी के लिए किया गया है। और छोटे बड़े विभिन्न भिन्न भागों में पृथ्वी की ऊपरी पपड़ी विभाजित है जिसे प्लेट की संज्ञा प्रदान की गई है। और ये प्लेट अथवा पट्टिका गतिशील है और इनकी गति एक दूसरे के समानांतर अथवा विपरीत की हो सकती है। जो आप देखें प्लेट है ना, इनकी गति भी रहती है और इस गति के कारण इसे पट्टिका या प्लेट विवर्तिक की संज्ञा दी गई है। और इन्हीं प्लेट के सहारे समस्त पर्वतीय निर्माण, ज्वालामुखी का उद्गार और भूकंपीय घटनाएं संपन्न होती हैं इन्हीं प्लेटों के सहारे। और एक बात आप लोगों को बता देता हूं यहाँ, आप लोग याद रखिएगा, अगर आप लोगों को और विस्तार से पढ़ना है और विस्तार से जाना है तो मेरा मानना है कि अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों को NCERT बुक्स जरूर पढ़ लेना चाहिए एक से दो बार। अब आप में से बहुत सारे लोग कहते रहते हैं हमने तो पढ़ी है भाई। देखिए उस समय स्कूल के टाइम आपने जिस तरह से पढ़ी है आप सभी जानते हैं, एक बार फिर से आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। महाद्वीपों के प्रवाह के विश्लेषण में हैरी हैस ने 1960 में प्लेट विवर्तिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ये आप देखिए प्रीलिम्स में पूछ लेगा, वनडे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेगा। विल्सन ने 1965 में एक महत्वपूर्ण प्रयास इस दिशा में किया और इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ में आयलर सिद्धांत, आयलर के सिद्धांत के आधार पर प्लेट की गति, गति की विशद व्याख्या प्रस्तुत की। और मैकेंजी एवं पार्कर उन्नीस सौ सड़सठ में विश्व को कई प्लेटों में बांटकर उनकी गति और समय की व्याख्या करने का प्रयास किया। किसने? मैकेंजी और पार्कर ने। उन्नीस सौ अड़सठ में मॉर्गन ने इन व्याख्याओं को काफी हद तक स्पष्ट करने का प्रयास किया और वर्तमान समय तक इसका वैज्ञानिक स्वरूप स्पष्ट हो चुका है और इसे मान्यता प्राप्त भी हो चुकी है। इन वैज्ञानिकों के नाम आप लोग याद रखिएगा और जिनसे इनका संबंध रहा है उन्हें भी याद रखिएगा।
प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के आधार देखें अगर हम लोग तो पट्टिका अथवा प्लेट का वितरण, उनका प्रसरण तज्जनित क्रिया ही की इस सिद्धांत का प्रमुख आधार है और निम्नांकित प्रमुख आधारों का उल्लेख किया जा सकता है और जिस पर यह सिद्धांत आधारित है। प्लेट की संकल्पना, प्लेट का तात्पर्य पृथ्वी की पपड़ी का वह खंड है जिसके अंतर्गत ऊपरी पपड़ी और मेंटल का मेंटल का कुछ भाग सम्मिलित किया जाता है और इसकी मोटाई आप देखें 100 से 150 किलोमीटर तक मानी जाती है। और पृथ्वी पर अनेक पट्टिकाएं अथवा प्लेट हैं, विद्वानों ने इनकी संख्या अलग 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 बताई है। अगर हम लोग डब्ल्यू जे मॉर्गन की बात माने, इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ में बताया था पृथ्वी पर छह प्रमुख प्लेट बताई थी। इसमें कौन कौन सी शामिल है? यूरेशियन प्लेट शामिल है, भारतीय प्लेट शामिल है, अफ्रीकन प्लेट शामिल है, अमेरिकन प्लेट शामिल है, प्रशांत महासागरीय प्लेट शामिल है, अन्य गौण प्लेट मानकर पट्टिका प्लेट विवर्ती सिद्धांत की व्याख्या प्रस्तुत कर दी थी। वास्तव में पृथ्वी की ऊपरी पपड़ी अनेक मुख्य और गौण प्लेटों में विभाजित है, छोटी छोटी प्लेटों में भी विभाजित है। देखिए इन्हीं प्लेटों की बात हो रही है। इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, इसे भारतीय प्लेट भी कह देते हैं, इंडियन प्लेट भी कह देते हैं, यूरेशियन प्लेट, अफ्रीकी प्लेट, इन दोनों को मिलाकर अमेरिकी प्लेट के नाम से जानते हैं, प्रशांत महासागरीय प्लेट भी कहते हैं। और भी छोटी छोटी प्लेटें हैं। ये किसने कहा? डब्ल्यू जे मॉर्गन ने कहा था। किसने? डब्ल्यू जे मॉर्गन ने। तो इनके बारे में जरूर आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है कि प्लेट की प्रकृति और सम, प्रकृति संबंधी संकल्पनाएं। सभी पट्टिकाएं अथवा प्लेट अपने घूर्णन ध्रुव के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर गतिशील रहती हैं। यानी कि जो प्लेटें हैं ये अपने घूर्णन ध्रुव के चारों ओर वृत्ताकार यानी कि वृत्त के आकार पर चलती रहती हैं, गतिशील रहती है। और ये प्लेट भ्रमण करती हुई कई एक दूसरे के निकट और कभी-कभी एक दूसरे एक दूसरे से दूर चली जाती है। और सभी विवर्तनिक यानी कि घटनाएं इन्हीं के सहारे, इनकी गति के कारण घटित होती हैं। जो जो पहाड़ ज्वालामुखी का आना हो, पहाड़ों का बनना हो, समझ रहे हैं आप। और ये आप देखिए लघु निवेशिकाएं, अंडाकार कटान, ये स्टैक, और ये आप देखेंगे ज्वार, उच्च ज्वार रेखा, भृगु निम्न ज्वार रेखा और खाड़ी मेहराव स्टेक, ये सागर जलीय अपर अपरदानात्मक स्थल रूप है। और फलस्वरूप आप देखेंगे प्लेट के किनारों और इनकी गति की व्याख्या करना आवश्यक है। और विद्वानों ने प्लेट को निम्नांकित तीन प्रकार प्रकारों में विभाजित किया है। ये आप देखेंगे रचनात्मक प्लेट किनारा और विपरीत दिशाओं में गति करने वाली दो प्लेट के मध्य पृथ्वी के अंतराल का तप्त और तरल मैग्मा ऊपरी भाग में नई परत का निर्माण जिन किनारों के सहारे करता है उन्हें संरचनात्मक प्लेट किनारे किनारा की संज्ञा प्रदान की गई है। संरचनात्मक प्लेट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ आप लोग देखिएगा, देखिए ये आपको अभी सारी एक तरह से दो प्लेटें आप लोग मान लीजिए जो एक दूसरे के विपरीत जा रही हैं। ये प्लेट इस तरफ जा रही है और ये प्लेट एक तरह से इस तरफ जा रही है, उदाहरण के लिए बता रहा हूं, ठीक है।
और संरक्षी प्लेट किनारा, जब एक प्लेट दूसरे प्लेट के बगल में गति करती है, किसमें? बगल में गति करती है, करती हुई निकल जाती है, और इन इसके सहारे ना तो नवीन पदार्थों का निर्माण होता है ना तो पदार्थों का विनाश होता है। इनके सहारे कभी-कभी रूपांतरित भ्रंश घाटी का निर्माण होता है और इसे संरक्षी प्लेट किनारा की संज्ञा दी गई है, जो एक दूसरे से बगल से आप देखेंगे निकल जा रही है इस तरह से। अब तीसरी आती है विनाशात्मक प्लेट किनारा। जब एक भारी घनत्व वाली प्लेट, देखिए भारी घनत्व वाली प्लेट दूसरी हल्के घनत्व वाली प्लेट एक दूसरे की ओर गति हुई, गति करती हुई परस्पर टकरा जाती है और टकरा जाएगी तो विनाश होगा, तो विनाशात्मक प्लेट इसका नाम दे दिया गया। तब भारी घनत्व वाली प्लेट का घन का हल्के घनत्व वाली प्लेट के नीचे क्षेपण हो जाता है और यह किनारा नीचे मेंटल में नष्ट होने लगता है और इससे प्लेट के किनारे का ह्रास होता है और इसको आप लोग विनाशात्मक प्लेट अथवा पट्टिका किनारे की किनारा की संज्ञा प्रदान करती हैं। आ और बा दो प्लेट हैं, ए एक दूसरे की ओर गति कर, कर रही है और बा प्लेट आ प्लेट के नीचे क्षेपित हो रही है एक तरह से, ठीक है। और ये आप देखेंगे तीसरा है प्लेट अथवा पट्टिका की गति की संकल्पना। प्लेट गति करती है, इनकी गति के कारणों की व्याख्या अनेक विद्वानों द्वारा की गई है और सभी तथ्य भूवैज्ञानिक आधारों पर सत्यापित नहीं हो पाए हैं और जिस कारण गति संबंधी यथार्थ धारणा का प्रतिपादन नहीं किया गया है। और निम्नांकित महत्वपूर्ण विचार प्लेट की गति के कारण के संबंध में व्यक्त किए गए हैं। अब आप देखिए कई विद्वान रहेंगे तो अलग-अलग परिभाषाएं देगी, अलग अलग ही बातें कहेंगे। तो कुछ विद्वानों की अगर हम लोग बात माने तो कुछ विद्वानों का विचार है कि तापीय संवहन धाराओं द्वारा प्लेट में गति होती है और ग्राम से स्पष्ट होता है, स्पष्ट किया है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में संवहन धाराएँ चलती हैं और तापमान की अधिकता के कारण ज्यों-ज्यों ये धाराएँ ऊपर आती हैं इनकी गति बढ़ती जाती है। और पृथ्वी में आप देखेंगे नीचे आप लोग जाएँगे तो तापमान बढ़ता ही जाता है, ये तो आपको मालूम ही होगा। तो पिछली क्लासों आपको आप लोगों ने कवर किया है तो आपको बहुत अच्छे से मालूम है। मध्य महासागरीय कटक कटकों कटकों के नीचे 300 से 400 किलोमीटर की गहराई में तरंगें विपरीत दिशा में मुड़कर क्षैतिज प्रवाह के रूप में प्रवाहित होती हैं और जहाँ पर ये विपरीत दिशा में प्रवाहित होती हैं वहाँ प्लेट विपरीत दिशा में गति करती है और जहाँ पर क्षैतिज तरंगें मिलकर नीचे की ओर मुड़ जाती हैं वहाँ प्लेट का क्षेपण होने लगता है। कुछ विद्वानों का यह भी मानना है कि कटक के पास लावा अथवा मैग्मा के जमाव के कारण गुरुत्व बल में वृद्धि हो जाती है और जिस कारण प्लेट विपरीत दिशा में गति करने लगती है, यानी कि एक दूसरे के विपरीत। कुछ विद्वान ये भी कहते हैं जब कटक के नीचे से इसमें मैग्मा प्रवेश करता है तो प्लेट अलग-अलग अगल अगल खिसकना प्रारंभ कर देती है, ठीक है। और इसमें कायलर के सिद्धांत के आधार पर प्लेट की गति अगर आप देखें, ये सिद्धांत भी आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है कि आपको मुख्य परीक्षा में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
तो इस सिद्धांत के अनुसार गोले की सतह पर किसी प्लेट की गति एक सामान्य घूर्णन के रूप में होती है और यह गति घूर्णन के सहारे संपादित होती है और घूर्णन अक्ष गोले के केंद्र से होकर गुजरता है और गोले की सतह पर दो प्लेट का और खा दिखाई गई हैं। आ घूर्णन अक्ष का केंद्र है और जब प्लेट गतिशील होती है तब उसके सभी भाग घूर्णन अक्ष के सहारे लघु चक्रीय मार्ग पर घूमते हैं और संरक्षी प्लेट का किनारा लघु वृत्त के समानांतर होता है। यदि यह किनारा समानांतर नहीं होगा तो या तो वह रचनात्मक किनारा होगा या फिर विनाशात्मक किनारा होगा। यहाँ आप लोग चित्र भी देख लीजिए, इसे आयलर के ज्यामितीय सिद्धांत के आधार पर प्लेट में गति की संकल्पना दी गई है। देखिए एक का प्लेट हो गई ब्लॉक, ठीक है, सा, और गोलीय अक्ष आ बा या धरातलीय भाग है, आ बा दा, ठीक है, देख रहे हैं आ बा दा, और जो आ बा सा तथा आ दा या के भागों में विभक्त है। भूमध्य रेखा हो गई है आपकी, ठीक है, और इसमें प्लेट के पथ को भी दर्शाया गया है जिसके फलस्वरूप समानांतर प्लेट में गति होती है। आ के पास गति क्या है, आ के पास आप देखेंगे गति शून्य हो जाती है, ए आ है, देखिए ए आ है, ठीक है, इसी की बात हो रही है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और ज्यों ज्यों दूर होती जाएगी गति कम होती जाएगी। यदि का क्या का और खा पट्टिका टूट कर अलग होती है तो ये गतिशील होंगी, क्या होंगी, गतिशील होंगी खा। और इस प्रकार प्लेट की गति की संकल्पना आयलर के सिद्धांत के आधार पर की गई है। इसमें चुंबकीय क्षेत्र के आधार पर प्लेट की गति की संकल्पना, विश्व के चुंबकीय क्षेत्र तथा चुंबक परिभ्रमण पथ के आधार पर भी प्लेट की गति संबंधी महत्वपूर्ण निष्कर्ष निकाला गया है और यही सिद्ध, यही इस सिद्धांत का मुख्य आधार माना जाता है। ये आप देखिए इससे जुड़े हुए विलियम गिलबर्ट ने स्पष्ट किया कि पृथ्वी का चुंबकत्व इसके आंतरिक भाग में स्थित है, यानी कि अंदर के भाग में। इसमें दो ध्रुव होते हैं जो केंद्र में स्थित हैं। यदि इनको एक रेखा के सहारे मिलाया जाए तो पृथ्वी की परिधि को दो बिंदुओं पर काटेंगे और इनका उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव की संज्ञा दी गई है, प्रदान की गई है। और इन्होंने स्पष्ट किया कि सामान्य ध्रुव और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में स्थानीय एवं कालिक परिवर्तन होता है। और 1546 में जब लंदन में दिकमान द्वारा चुंबकीय अंकन किया गया तो इसे भौगोलिक उत्तर के 8 डिग्री पूर्वी पूर्वी देशांतर पर पाया गया है। ये देशांतर रेखाओं के बारे में और अक्षांश रेखाओं के बारे में भी विस्तार से हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, तो आप लोग जाकर पढ़िएगा जरूर, पिछली क्लासों को भी कवर करिएगा, कवर करिएगा।
चुंबकीय बल के क्षेत्र में काफी परिवर्तन होता है और इसका संबंध समुद्र अथवा स्थल से नहीं होता है, बल्कि बाह्य अंतरम से यह संबंधित होता है। पृथ्वी की गति से चुंबकीय गति मंद होती है। इसकी गति 6 डिग्री से 18 डिग्री प्रति वर्ष होती है और इसके ऊपरी मेंटल स्थित है और चुंबकीय बल क्षेत्र की गति इससे कम होती है। होम्स 1976 में इन्होंने स्पष्ट किया कि the magnetic field can not be a permanent property of the material of the core and must therefore be continuously produced and maintained. चुंबक चुंबका क्षेत्र पृथ्वी के अंतर्गत ही स्थायी प्रक्रिया नहीं है, बल्कि सतत जनन होती रहती है और जब स्थायी चुंबकन नहीं है तो इनकी उत्पत्ति और इसे प्रत्येक समय विद्यमान रहने के लिए पृथ्वी की कोर पृथ्वी की कोर में अत्यधिक विद्युत चुम विद्युत संचालकता से युक्त पदार्थ होना चाहिए और इन पदार्थों से निकलने निकली ऊर्जा विद्युत तरंगों में परिवर्तित होकर पृथ्वी के अंतराल में चारों तरफ फैल जाती है और चुंबकीय क्षेत्र को जन्म देती है। और विगत तीस वर्षों में आप देखेंगे कि चुंबकीय अध्ययन किए गए जिसमें जिनमें महत्वपूर्ण भूगर्भिक सूचनाएं प्राप्त हो गई हैं। जापान, इटली, फ्रांस में सेनोजोइक लावा में पूरा चुंबकीय पुनर् पुनर्रचना के आधार पर चुंबकीय स्थितियों का पता भी लगाया गया है। 1950-60 के दशक में ब्ले ब्लेमेट ब्लेमेट तथा इनके सहयोगियों ने 200 मिलियन वर्ष पूर्व की चट्टानों में प्राचीन चुंबकीय स्थिति तथा वर्तमान चुंबकीय स्थिति का पता लगाया है और इन्होंने निष्कर्ष निकाला कि चुंबकीय ध्रुवों की जो स्थिति वर्तमान में पृथ्वी पर है उसमें अत्यधिक परिवर्तन हुआ है। और सन 1956 तक इन विद्वानों ने स्पष्ट किया कि यदि चुंबकीय ध्रुव ध्रुव स्वयं परिभ्रमण किए तो महाद्वीप स्थिर रहे रहे होंगे। यदि विभिन्न देशों देशों का एक समय का चुंबकीय ध्रुवीय परिभ्रमण पथ तैयार किया जाए तो सभी ध्रुवीय एक स्पष्ट एक समान होना चाहिए, परंतु ऐसा नहीं है और फलस्वरूप महाद्वीपों का विस्थापन हुआ है। ठीक है, एक समुद्र नीतल के प्रसरण की अवधारणा, इसमें आप देखिए विद्वानों ने स्पष्ट किया है कि समुद्र नीतल का प्रसरण होता है। और मैसम 1960 में इन्होंने स्पष्ट किया है कि प्रशांत महासागर की मध्य कटक मेंटल से उठने वाले संवहन तरंगों के ऊपर स्थित है। इसके सहारे नवीन पदार्थों का जमाव होता है और नवनिर्मित जमाव क्रस्ट के दोनों ओर खिला खिलाफ जाते हैं। और इस प्रकार इन्होंने स्पष्ट किया कि समुद्र नीतल का प्रसरण होता है, फैलना। ठीक है, यहाँ आप देख लीजिए कुछ चित्र भी बने हैं। मध्य महा मध्य महासागरीय कटक के सहारे मैग्मा का जमाव और समुद्र नीतल का प्रसरण, ये महाद्वीप, ट्रंच, मध्य महासागरीय कटक, मेंटल, ऊर्ध्वगामी मैग्मा और महाद्वीप इस तरह से दिखाई दे रहे हैं।
एक वाइन तथा मैथ्यू ने बताया, इन्होंने क्या बताया, यदि महासागरीय कटक के सहारे लावा का जमाव होता है तो उस समय उसका चुंबकत्व पृथ्वी के मुख्य चुंबकत्व की दिशा की ओर होता है और फलस्वरूप आप देखेंगे प्रारंभिक जमाव को या दो भागों में विभक्त कर देता है। ये दोनों भाग कटक के दोनों ओर क्षैतिज रूप से सरक जाते हैं। एक आप देखेंगे बेलेट, बेलेटा, बेलेटा, बेलेटांटाइन और मूर्स के महाद्वीपीय संचलन सिद्धांत पर आधार। इस, इस सिद्धांत ने पृथ्वी के 700 मिलियन वर्ष पूर्व से लेकर वर्तमान तक के इतिहास को स्पष्ट करने का प्रयास किया है। किसने? वेलेंट, बेलेन, वेलेटांटाइन तथा मूर्स के महाद्वीपीय संचलन सिद्धांत। और इनका विचार क्या है? आज से 700 मिलियन वर्ष पूर्व सभी महाद्वीप एक से एक में जुड़े हुए विशाल स्थलखंड का निर्माण करते थे। और इन्होंने क्या कहा इसे? पिथम, इसे पिथम पेंजिया की संज्ञा प्रदान की है। जो यानी कि जो महाद्वीप आप लोग देख रहे हैं ना, एशिया महाद्वीप हो, यूरोप महाद्वीप हो, चाहे आप देखिए अफ्रीका महाद्वीप हो, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका हो, ये सभी एक में जुड़े हुए थे, एक स्थलखंड थे, ये विशाल स्थलखंड हुआ करता था और इसे ही आप लोग पेंजिया के नाम से जानते थे। और 600 से 500 मिलियन वर्ष पूर्व प्रथम पेंजिया का विखंडन हो गया। क्या? पहली बार पेंजिया का विखंडन हुआ और इसमें आप देखेंगे जो आजकल महाद्वीप देख रहे हैं इनका निर्माण होना प्रारंभ होता है। और इसी यह चार खंडों में विभक्त हो गया और प्लेट की गति के कारण प्रत्येक खंड एक दूसरे से दूर रहने लगे और 400 से 500 मिलियन वर्ष पुनः पूर्व ये पुनः एक दूसरे से संलग्न होकर एक पिंड का निर्माण कर लिया और इस संयुक्त पिंड को इन्होंने द्वितीय पेंजिया की संज्ञा दी, वो पहला और ये दूसरा। और इसी समय दो प्लेट के परस्पर टकराने से कैलेडोनियन पर्वत का निर्माण हुआ और 200 से 100 मिलियन वर्ष पूर्व द्वितीय पेंजिया का विभाजन हो गया 100 से 200, और जिससे यह दो भागों में विभाजित हो गया, मध्य क्रेटेसिया, क्रेटेसियस और में उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका इससे पृथक हो गए और प्लेट अथवा पट्टिका के प्रवाह के कारण वर्तमान स्थिति प्राप्त हो गई। यहाँ आप देख लीजिए, ये आप देखिए भ्रंश, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, ठीक है, मालवा निक्षेप, प्रोटो अटलांटिक, और इस प्ले, प्लेट का क्षेपण हो रहा है, नेतल प्रसरण बंद, अटलांटिक, अटलांटिक, इस तरह से देखिएगा। अब सिद्धांत की थ्योरी की बात कर लेते हैं। पृथ्वी की भूगर्भिक संरचना, भूपर्पटी का विभाजन और संचलन, पृथ्वी के ऐतिहासिक स्वरूप आदि के विषय में पूर्व प्रतिपादित संकल्पनाओं, सिद्धांतों तथा अन्य प्रमाणित साक्ष्यों के आधार पर प्लेट विवर्तिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। और वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसका है? वेगनर का है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के बाद बाद विद्वानों ने इस दिशा में महत्वपूर्ण कार्य प्रारंभ किए और फलस्वरूप वैज्ञानिक, प्रमाणिक तथा वर्तमान तक मान्यता प्राप्त प्लेट विवर्तिक विवर्तनिक सिद्धांत का प्रतिपाद हो चुका है, हो सका है। ठीक है, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी की बात हो रही है। और पट्टिका क्या हुआ? पट्टिका यानी अथवा प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी की बाह्य खोल अथवा भू पर पपड़ी ठोस है, ऊपर का भाग, यह अनेक भूखंडों में विभाजित है, इसे प्लेट की संज्ञा प्रदान की गई है। और मॉर्गन मार्गन ने उन्नीस सौ अड़सठ में स्पष्ट किया कि पृथ्वी पर छह मुख्य तथा अनेक छोटी बड़ी गौड़ प्लेटें विद्यमान हैं। भारतीय प्लेट हो गया, यूरेशियन प्लेट हो गया, अफ्रीकन प्लेट हो गया, प्रशांत महासागरीय प्लेट, अमेरिकन प्लेट, Australian plate और आदि प्रमुख हैं। और Caribbean plate, Cocos plate, Nazca plate और Juan de Fuca plate, Philippine plate, Philly plate, Solomon plate, अंटा Antarctic plate, Arabian plate, Somali plate, इरा Iranian plate, Turkish plate, है हेलिनिक प्लेट, इंडियाटिक प्लेट आदि गौण प्लेटें हैं, छोटी प्लेटें हैं। ये किसने कहा था? मॉर्गन ने बताया है। ये यहाँ आप लोग देख लीजिए, नीचे चित्र बना हुआ है। ये विश्व में पट्टिका प्लेट का वितरण एक तरह से आप देखिए, Eurasian plate, Adriatic ridge, hello hell Hellenic plate, Turkish plate, यहीं आप देखें कैरिबियन प्लेट, ये रानिल रानिगन प्लेट या अरेशियन प्लेट और Atlantic Indian ridge plate, Antarctic plate, Atlantic ridge, ये मध्य अटलांटिक प्लेट, ये अफ्रीकन प्लेट हो गई। और ठीक है, यहाँ से आप, आप ये साउथ अमेरिकन प्लेट हो गई, ये पूरी एक प्लेट है, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट में बट गई है। ठीक है, Nazca plate, Chile ridge, Cocos plate, ईट ईरट Pacific ridge, Juan de Fuca plate, Pacific Pacific plate, Bismarck plate, ये छोटी छोटी प्लेट हैं। फिजी प्लेट, सोलोम प्लेट और फिलीपिन फिलीपिन प्लेट, ये आप देखेंगे ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये इंडियन प्लेट है हिमालय, ठीक है, south Wales West Indian ridge, इस तरह से आप देखिएगी। उन्हीं की सीधी सी बात आप लोग समझिए, उन्हीं की बात हो रही है। इंडिया है, यहाँ आप देखेंगे इंडियन प्लेट पर इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट भी कहते हैं आप लोग, भारतीय प्लेट के नाम से भी जानते हैं। ये किसने सब सभी के बारे में बताया है? मॉर मार्गन ने उन्नीस सौ अड़सठ में बताया। और पृथ्वी की छोटी बड़ी सभी प्लेट स्थिर नहीं है, ये गतिशील है, चाहे वो छोटी प्लेटें हो या बड़ी प्लेटें हो, सभी गति कर रही हैं अपनी। और चुंबकीय क्षेत्र में स्थानीय और कालिक परिवर्तन अथवा आणविक तत्वों में से उत्पन्न संबंध धाराओं अथवा लावा की ऊर्ध्व प्रवाह के कारण प्लेट की गति उत्पन्न होती है और इन्हीं क्रियाओं से उत्पन्न बल के फलस्वरूप प्लेट अतीत से वर्तमान तक गतिशील है। एक गति करती हुई कभी दूसरी प्लेट से टकरा जाती है तो कभी एक दूसरे से बहुत दूर चली जाती हैं और इनके पारस्परिक टकराव की क्रिया स्थल रूपों के लिए के लिए सृजनात्मक क्रिया होती है, यानी कि जब परस्पर दो प्लेटें टकराएंगी तो स्थलों का निर्माण होगा, ये कहने का मतलब है।
इन्हीं के द्वारा पर्वतों और पठारों का निर्माण भी होता है। प्लेटों के टकराव के कारण ही, प्लेटों के कारण ही जो पर्वत देखते हैं, पठार देखते हैं, उन्हीं के कारण बनी है। जब एक दूसरे से दूर जाती हैं तो समुद्रों और महासागरों का उद्भव होता है। जो समुद्र देख रहे हैं, महासागर देख रहे हैं, जब दो प्लेट एक दूसरे से दूर जाएंगी तो जब इनका क्या होगा, निर्माण होगा, उद्भव होगा समुद्रों महासागरों का। देखिए जब आपस में टकराएंगी तो स्थल हो, पट, पर्वत हो, पठारों का निर्माण होता है, और जब एक दूसरे से दूर जाएंगी तो समुद्रों और महासागरों का उद्भव होता है। कभी-कभी दो प्लेट एक दूसरे के समानांतर दूर चली जाती हैं, ऐसी स्थिति में किसी प्रकार का स्थलाकृति विन्यास उत्पन्न नहीं होता है और केवल भ्रंश घाटी के निर्माण की संभावना ऐसे में रहती है। ठीक है, जब दो प्लेटें एक दूसरे के समानांतर दूर चली जाती हैं, एक समानांतर समान, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में किसी भी प्रकार का स्थलाकृति विन्यास उत्पन्न नहीं होता है, लेकिन केवल भ्रंश घाटी के निर्माण की संभावना बनी रहती है ऐसे में। ठीक है, प्लेट विवर्तिक की अगर हम लोग बात करें किसकी, प्लेट विवर्तिक सिद्धांत महासागरों और समुद्रों के खुलने और बंद होने के इतिहास, बलित पर्वतों के निर-, का निर्माण, ज्वालामुखी क्रिया, भ्रंश का निर्माण, समुद्री तल के प्रसरण आदि की समस्याओं का वैज्ञानिक विश्लेषण करता है और साथ ही साथ स्थलखंडों पर अतीत की जलवायु के अवशेषों से उत्पन्न भ्रांतियों को दूर करने में समर्थ है। यानी कि हम इन सब के बारे में प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के से भी से ही जानते हैं। माया तथा इंका जैसी सभ्यताएं जो अतीत काल में अमेरिका महाद्वीप पर विकसित थी, इन्हें आश्चर्य के रूप में देखा जाता था। प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के आधार पर इनके उद्भव और विकास के कारणों की व्याख्या की जा सकती है। और मानव, मानव विज्ञान, मानस, वन, वनस्पति विज्ञान, भूगोल, इतिहास आदि विषयों की अनेक सम-, समस्याओं का समाधान भी इस सिद्धांत द्वारा किया जा सकता है, प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के द्वारा। तो काफी महत्वपूर्ण हो सकता है आप लोगों के लिए। ठीक है, तो इनके बारे में भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और मानव का स्थानांतरण, एक जगह से दूसरी जगह जाना, स्थानांतरण मार्ग, जीव जंतुओं की प्रसार प्रक्रिया और जलवायु की जटिलताएं आदि ऐसी समस्याएं थी जो इस सिद्धांत के प्रतिपादन की पूर्व उलझी हुई थी और उनमें अधिकांश इस सिद्धांत के द्वारा सुल-, सुलझ गई हैं, सुलझ गई हैं, समाधान हो गया है। वास्तव में यह सिद्धांत अतीत से विद्वानों के वैज्ञानिक चिंतन का प्रतिफल है। और आप देखते हैं कि लंबे समय से किसी की खोज होती रहती है, एक समय ऐसा आता है कि उसकी खोज की दिशा में सफलता मिल जाती है। प्लेट विवर्तिक सिद्धांत और पर्वत निर्माण की अगर हम लोग बात करें कि प्लेट विवर्तन सिद्धांत से किस तरह से पर्वत निर्माण जुड़ा हुआ है। जो पर्वत आप देखते हैं ना, माउंटेन, दो पट्टिकाएं यानी कि दो प्लेट के खिसकाव के फलस्वरूप इनका आपस में टकराव होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि दो प्लेटें हैं, एक ए प्लेट है और एक प्लेट है, एक दूसरे से अगर आप देखेंगे टकराएंगी तो टकराव वाले स्थान पर पपड़ी के संपीड़न के कारण पर्वत का निर्माण होता है। और जब दो प्लेट परस्पर मिलती हैं तो भारी पदार्थों की बनी प्लेट हल्के पदार्थ से बनी प्लेट के नीचे आ जाती है, निक्षेपित हो जाती है और मेंटल में जाकर विलीन हो, होने लगती है, तब वहाँ पर्वतों का उद्भव होता है। ये आप लोग देखिएगा, दो आप देखिए कि जहाज आप लोग ले लीजिए, पानी के जहाज, एक में आप देखिए सामान भरा रहता है तो वो आप देखते हैं नीचे जमा रहता है, और एक खाली रहता है तो ऊपर उठा रहता है। लेकिन आप इसमें से जो आप देखेंगे ज़्यादा जो इसमें पदार्थ भरा हुआ है, सामान भरा हुआ, इससे अगर आप लोग इस पर सामने वाले पर रखेंगे तो ये दबेगा नीचे और जो कम होगा वो ऊपर रहेगा। ठीक है, तो उसी की बात हो रही है। भूपटल पर कहीं पर पदार्थों का सृजन, कहीं पर कहीं पर का विनाश होता है। इससे भू संतुलन की व्यवस्था कायम रहती है। यदि एक प्लेट महाद्वीपीय और दूसरी प्लेट महासागरीय है तो वहाँ पर क्रस्ट का सर्वाधिक क्षय होता है और इसका प्रमुख कारण यह है कि महासागरीय प्लेट का महाद्वीपीय प्लेट के नीचे निक्षेपित होना है, प्लेट के यानी कि आना है, महाद्वीपीय प्लेट का महाद्वीपीय प्लेट के नीचे आना है। और प्लेट के आधार पर इनका अभिसरण तीन प्रकार का होता है। प्रथम स्थिति में दोनों प्लेट महासागरीय होती हैं, द्वितीय स्थिति में एक प्लेट महासागरीय और दूसरी महासागरीय होती है, तृतीय स्थिति में दोनों प्लेट महाद्वीपीय होती हैं। देखिए, पहली स्थिति में महासागरीय दोनों प्लेटें महासागरीय होंगी। द्वितीय स्थिति ऐसी भी हो सकती है कि प्लेट एक प्लेट महाद्वीपीय हो, दूसरी प्लेट महासागरीय हो। तीसरी स्थिति में स्थिति में दोनों प्लेट महाद्वीपीय होती हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। पट्टिका अथवा प्लेट के विनाशात्मक किनारे, ये आप देख लीजिए इस तरह से एक दूसरे के आ रही हैं और जो आप देखेंगे कि अधिक घनत्व वाली होगी वो नीचे चले जाएगी, वो एक कम ऊपर वाली रह जाएगी। तो इसी तरह से बात हो रही है। यहाँ भी आप देख लीजिए संरचनात्मक किनारे एक दूसरे के विपरीत जा रही हैं। और दो महासागरीय प्लेट का अभिसरण अगर आप लोग देखें तो जब दो क्या जब दो महासागरीय प्लेटें एक दूसरे की ओर गति करती हैं और परस्पर टकरा जाती हैं, तब भारी पदार्थ द्वारा निर्मित महासागरीय प्लेट कम घनत्व वाली महासागरीय प्लेट के नीचे आ जाती है। अधिक घनत्व वाली प्लेट क्या रहेगी? देखिए, भारी पदार्थ द्वारा निर्मित महासागरीय प्लेट जो अधिक घनत्व वाली प्लेट होगी वो कम घनत्व वाली महासागरीय प्लेट के नीचे आ जाएगी और इस क्रिया से उस स्थान पर संपीड़न होता है और जिससे द्वीप त्वरण और द्वीपीय चाप का निर्माण हो जाता है। और महाद्वीपीय और महासागरीय प्लेट का अभिसरण, जब महासागरीय महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट यानी कि प्लेट वाली प्लेट एक दूसरे की ओर अग्रसर होती हैं और परस्पर टकरा जाती हैं, तब आप देखेंगे महासागरीय प्लेट का उग्र किनारा महाद्वीपीय प्लेट के उग्र किनारे के नीचे सरकने लगता है और फलस्वरूप महाद्वीपीय मग्न तट पर स्थित मलबा संपीड़नात्मक बल के कारण विलीन होने लगता है और पर्वत का निर्माण होने लगता है, पर्वत का निर्माण होने लगता है।
और एक स्थिति ये भी है, दो महाद्वीपीय प्लेटों का अभिसरण। जब दो महाद्वीपीय प्लेटों का अभिसरण एक दूसरे की ओर आएंगी, दो महाद्वीपीय प्लेटें ये एक दूसरे से टकरा जाती हैं, तब भारी पदार्थों से निर्मित प्लेट अपेक्षाकृत हल्के पदार्थ से निर्मित प्लेट के नीचे सरकना प्रारंभ कर देती है। जिसका घनत्व ज़्यादा होगा वो नीचे आ जाएगी, जिसका कम आएगा ऊपर उठ जाएगी और फलस्वरूप ऊपर मतलब रहेगी, और फलस्वरूप संपीड़नात्मक बल की उत्पत्ति होती है अथवा मलबा के कारण पर्वतों की उत्पत्ति इससे भी होती है। तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ भी कुछ पॉइंट आप लोग देख लीजिए। यहाँ आप देखिए क्या हो रहा है, जापान सागर रूपांतरित मेखला किलोमीटर में आप देख सकते हैं, प्लेट का ऊर्ध्वगामी मैग्मा, द्वीप चाप द्वारा सर्जन और परिवर्तीकरण क्रिया हो गई। रॉकी और एंडीज पर्वतों की उत्पत्ति की अगर आप लोग बात करें कि इनका किस तरह से आप देखेंगे निर्माण हुआ, रॉकी और तो रॉकी और एंडीज पर्वतों की उत्पत्ति की व्याख्या प्लेट पट्टिका विवर्तिक सिद्धांत के द्वारा की जा सकती है। प्रशांत महासागरीय प्लेट और अमेरिकी प्लेट की एक दूसरे की ओर अग्रसर हुई और टकराव की क्रिया हुई और फलस्वरूप प्रशांत महासागरीय प्लेट अमेरिकन प्लेट के नीचे सरकना प्रारंभ कर दी। क्या? प्रशांत महासागरीय प्लेट अमेरिकन प्लेट के नीचे सरकना प्रारंभ कर दी और प्रशांत महासागरीय प्लेट अग्र किनारा धीरे धीरे मेंटल में पहुंचने लगा और साथ ही साथ दोनों के टकराव के कारण संपीड़नात्मक बलन उत्पन्न हो गया, जिससे रॉकी और एंडीज पर्वतों की उत्पत्ति हुई। अब आप लोग कहेंगे कहाँ की बात हो रही है? यहाँ ये महासागरीय प्लेट है और ये एक तरह से अमेरिकी प्लेट है, इन्हीं के दोनों के टकराव की बात हो रही है। और यही आप देखेंगे रॉकी और आप लोग दूसरा एंडीज पर्वत आपको देखने को मिलेगा। एंडीज पर्वतमाला का निर्माण मेसोजोइक कल्प के प्रारंभ में हुआ था और इस समय अमेरिकन प्लेट के मग्न तट पर अवसाद की बहुत बड़ी राशि विद्यमान थी, जमा थी और प्रशांत महासागरीय प्लेट अमेरिकन प्लेट के नीचे सरकने लगी। तब संपीड़नात्मक बल के कारण मलबा का बलन हो गया और फलस्वरूप एंडीज पर्वत श्रेणी की उत्पत्ति हुई। अमेरिकन प्लेट धीरे धीरे पश्चिम की ओर खिसकने लगी और जिसके कारण मध्य मेसोजोइक कल्प और प्रारंभिक क्रेटेशियस युग में पर्वत निर्माण की क्रिया में तेजी हो गई और यह क्रिया अंतिम मेसोजोइक कल्प तक जारी रही। रॉकी पर्वत माला की उत्पत्ति एंडीज पर्वत के निर्माण के साथ साथ हुई है और अमेरिकन प्लेट के मग्न तट पर उत्तर से दक्षिण में मलबा की विशाल राशि थी और दोनों प्लेट के अभिसरण तथा संपीड़नात्मक बल के कारण रॉकी पर्वत श्रेणी का निर्माण भी हुआ। प्लेट रॉकी पर्वत निर्माण प्रक्रिया लंबे काल तक चलती रही और रॉकी पर्वत की चौड़ाई से कैलिफोर्निया तक 1500 किलोमीटर है और यह चौड़ाई संदेह उत्पन्न करती है कि इस सिद्धांत से इसकी पुष्टि नहीं की जा सकती है। प्लेट जब मेंटल में अभिसरित होता है और इससे पर्वत का निर्माण होता है तब इसकी चौड़ाई 100 किलोमीटर से अधिक नहीं हो सकती है। तो आप देख रहे हैं कि विद्वानों को मता मतभेद भी रहते हैं।
मनभेद नहीं मतभेद। विद्वानों का मत है कि जब प्रशांत महासागरीय प्लेट अमेरिकन प्लेट के नीचे सरक रही थी तब अमेरिकन प्लेट निरंतर पश्चिम की ओर अभिसरित थी, तब रॉकी पर्वत श्रेणी के अधिकांश भाग का निर्माण हुआ था और अमेरिका के पश्चिमी तट के सहारे विस्तीर्ण रॉकी और एंडीज पर्वत श्रेणी की उत्पत्ति उत्पत्ति संबंधी समस्या का समाधान इस सिद्धांत में काफी हद तक हो जाता है। अगर हम लोग रॉकी पर्वत की बात करें ना तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें अमेरिका जाइए आप लोग और उत्तरी अमेरिका ये आप देखिए इस क्षेत्र में, तो रॉकी पर्वत या रॉकीज के नाम से जानते हैं। उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग से सामान्यतः उत्तर दक्षिण दिशा में अलास्का से उत्तरी न्यू न्यू मैक्सिको तक फैली हुई पर्वतमाला है और पर्वतों की ऊंचाई 1000 फुट से लेकर 14,431 फुट तक इसमें फैली हुई है। तो ये आप लोग संयुक्त राज्य अमेरिका में आप लोग देखेंगे इसे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। दूसरी आप देखेंगे कि आपका रॉकीज हो गया, ये एंडीज पर्वत को भी देख लीजिए, किसको, एंडीज पर्वत, एंडीज पर्वत ये आप देखेंगे कि साउथ अमेरिका में देखने को मिलेगा। नीचे आ जाइए आप लोग, इसकी बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, इसी की बात हो रही है, साउथ अमेरिका। और विश्व एंडीज विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है जो दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। इनके बारे में हम लोग पर्वत जब पठार पढ़ेंगे तो उनके बारे इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। ठीक है, तो बनने की प्रक्रिया बताई जा रही कि ऐसे ऐसे इनका निर्माण हुआ। द्वीप त्वरण और द्वीप चाप की उत्पत्ति, द्वीप त्वरण द्वीप चाप की उत्पत्ति संबंधी समस्या का समाधान इस सिद्धांत के द्वारा किया जा सकता है। और जापान के होन्शू द्वीप पर्वतों के निर्माण की व्याख्या प्लेट अथवा पट्टिका सिद्धांत के आधार पर ही की जा सकती है। अब आप कहेंगे जापान कहाँ है, देख लीजिए ये जापान है, एशिया में आप लोगों को देखने को मिलता है। तो वास्तव में होन्शू द्वीप के पर्वत का निर्माण दो महासागरीय प्लेटों के एक दूसरे की ओर अभिसरण के कारण हुई है। इसमें आप देखेंगे प्रशांत महासागरीय प्लेट जापान के पूर्व में स्थित प्लेट का एक दूसरे की ओर अभिसरण हुआ था और दोनों में टकराव हुआ था और फलस्वरूप प्रशांत महासागरीय प्लेट जापान के पूर्व में स्थित प्लेट के नीचे सरकने लगी थी और इससे होन्शू द्वीप का एक तरह से आप कह सकते हैं कि निर्माण हुआ था होन्शू द्वीप के पर्वतों का। यहाँ आप देखिएगा अमेरिकन प्लेट, प्रशांत महासागरीय प्लेट, ये आप क्षेपित प्लेट है, नीचे जा रही है, ये ऊपर आप देख रहे हैं। और प्रशांत महासागरीय प्लेट और अमेरिकन प्लेट और पर्वत निर्माण हो रहा है इस तरह से। और यहाँ आप लोग आइए, अमेरिकन प्लेट, पर्वत मेखला, प्रशांत महासागरीय प्लेट, यहाँ टकराव के कारण पूर्ण मेखला, प्रशांत महासागरीय प्लेट और अमेरिकन प्लेट है, रॉकी और एंडीज पर्वत की प्लेट विवर्तित सिद्धांत के आधार पर उत्पत्ति प्रक्रिया हुई है। महाद्वीपीय प्लेट का क्षेपण, प्लेट के किनारों का वलन, पर्वतों का उत्थान, महाद्वीपीय किनारों का संपीड़न के कारण वलन। इस चार आप लोगों को चित्र दिखाई दे रहे हैं। जैसे जैसे प्रशांत महासागरीय प्लेट नीचे सरकती गई, प्रथम प्लेट के पदार्थ जापान समुद्र में डूबते गए और जब निक्षेप प्लेट 100 किलोमीटर की गहराई में पहुंच गई, तब आंतरिक भाग में स्थित ताप के कारण इसका अग्रभाग पिघल गया और फलस्वरूप मेगमा का ऊर्ध्वगामी प्रवाह आरंभ हो गया, प्रारंभ हो गया और जापान के पूर्वी किनारे के खड्डे के निकट 206 किलोमीटर की क्षैतिज दूरी तक मैग्मा ज्वालामुखी के उद्गार के रूप में प्रकट हुआ। और यदि जापान द्वीप की शैलों का भूगर्भिक विश्लेषण किया जाए तो स्पष्ट भी होता है कि इसके पूर्वी और पश्चिमी किनारों पर रूपांतरित चट्टानें पाई जाती हैं और स्पष्ट है कि इस द्वीप चाप का निर्माण दो विभिन्न द्वीपों चापों के मिलने से हुआ है। क्या हुआ है? मिलने से हुआ है। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। और आप देखेंगे हिमालय की उत्पत्ति, जो हिमालय आप लोग देखते हैं, देखिए भारत को देख लीजिए। अब आप लोग कहेंगे भारत, प्यारा भारत कहाँ है? देखिए यहाँ, यहाँ आप लोग हिमालय को देखते हैं ना, इस भाग में इसी हिमालय की बात हो रही है, तो इसकी उत्पत्ति को देख लीजिए। तो इसमें आप लोग क्या देखेंगे हिमालय में, तो पट्टिका अथवा प्लेट विवर्तित सिद्धांत के आधार पर हिमालय पर्वत की उत्पत्ति का विश्लेषण किया जा सकता है। किस पर? प्लेट विवर्तित सिद्धांत के से इसके बारे में भी हम लोग जान सकते हैं हिमालय के बारे में। इसकी उत्पत्ति दो महाद्वीपीय प्लेटों के एक दूसरे की ओर अभिसरण के फलस्वरूप हुई है। दो महाद्वीपीय प्लेटों के एक दूसरे के सामने आने के कारण हिमालय की उत्पत्ति हुई है। इसमें आप देखेंगे उत्तरी यूरेनियन, यूरेनियन प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है और दक्षिण में इंडियन प्लेट के बीच ट्रेथिज, ट्रेथिज भूसन्नति थी और महाद्वीपीय प्लेट के अभिसरण से अल्पाइन और हिमालय पर्वत की उत्पत्ति हुई। ये आप लोगों से अगर पूछे कि हिमालय पर्वत की उत्पत्ति किन प्लेटों के कारण हुई है, तो यूरेशियन प्लेट और आप देखेंगे दक्षिण में इंडियन प्लेट के बीच आने से, ठीक है। और वर्तमान समय में जहां हिमालय पर्वत श्रृंखला है वहां लगभग सत्तर से साठ से सत्तर मिलियन वर्ष पूर्व टेथिज भूसन्नति हुआ करता था और इसमें एशिया के विशाल भूखंड की अनेक नदियां और उनकी सहायक नदियों का मलबा का निक्षेप कालांतर तक करती रही हैं। और क्रेटेशियस शक के अंतिम काल में गोंडवाना लैंड के दक्षिण का भाग विखंडन हुआ और फलस्वरूप दक्षिणी प्रायद्वीप भारत, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका आदि पृथक हो गए और दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत प्लेट मंद गति से ऊपर की ओर प्रवाहित हुआ और इओसीन युग में ये यूरेशियन प्लेट से टकराया और फलस्वरूप मलबा में मोड़े पड़ने लगी और दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत प्लेट एशियाटिक प्ले-, एशियाटिक प्लेट के नीचे विक्षेपित होने लगी और मेंटल में इसके अग्रभाग का क्षय हुआ, जिससे तीव्र गति से गैसीय दबाव ऊपर की ओर पड़ने लगा और फलस्वरूप मोड़ों में उत्पन्न हुआ, जिससे बेहद हिमालय की संज्ञा प्रदान की गई, यानी कि बेहद हिमालय सामने आया। यहाँ एक चित्र है प्लेट विवर्तित सिद्धांत के आधार पर उत्तराखंड हिमालय की उत्पत्ति, तराई का भावर प्रदेश शिवालिक, लघु हिमालय, भ्रंश और बेहद हिमालय, एक ग्रेनाइट, ये आप देखिएगा अवसाद, रिस्ट, चूना, चूनास्म, स्लेट, क्वार्टजाइट, ग्रेनाइट, नीस, मेंटल, इंडियन प्लेट और एशियन प्लेट। देख लीजिए इंडियन प्लेट नीचे जा रही है और एशियन प्लेट ये आपको देखने को मिलेगी। मैग्मा का उद्गार हुआ इस तरह से और प्लेट का क्षेपण नीचे। मायोसीन काल, मायोसीन काल और तक मोड़ों का सृजन होता रहा और निक्षेप प्लेट के कारण लावा के ऊर्ध्व प्रवाह से मोड़ों का उत्थान हुआ और फलस्वरूप मध्य हिमालय की उत्पत्ति हुई। यही प्रक्रिया निरंतर चलती रही, जिससे प्लियोसीन तक शिवालिक हिमालय की उत्पत्ति हुई और इस प्रकार वर्तमान से लगभग 30 से 20 मिलियन वर्ष पूर्व तक हिमालय की तीनों श्रेणियों का निर्माण हो गया था। इस तरह से आप लोग देख रहे हैं ना, हिमा आपका शिवालिक, लघु हिमालय, बेहद हिमालय, इन्हीं सब की उत्पत्ति की बात हो रही है। अल्पाइन पर्वत का निर्माण अगर आप देखें, अफ्रीकी और यूरोपीय प्लेट के कारण हुआ है। अल्पाइन पर्वत जो आप लोग देखते हैं ना, इसका निर्माण कैसे हुआ? अफ्रीकी और यूरो-, यूरोपीय प्लेट के एक दूसरे की ओर आने से। अफ्रीकी प्लेट का अभिसरण उत्तर की ओर हो रहा था और यह प्लेट यूरोपीय प्लेट के नीचे विक्षेपित हो गई। कौन सी? अफ्रीकी प्लेट। और फलस्वरूप पार्श्ववर्ती संपीड़नात्मक बलन बल उत्पन्न हुआ और टेथिस भूसन्नति के मलबा में मोड़े पड़ गई। उत्थान की प्रक्रिया से अल्पाइन पर्वत का निर्माण हुआ। जो अल्पाइन पर्वत देखते हैं इसका निर्माण हुआ। प्लेट विवर्तिक सिद्धांत सिद्धांत तो महासागर की अगर हम लोग बात करें कि महासागर की किस तरह से उत्पत्ति हुई है, जो आप लोग ओशियंस देखते हैं ना, इन्हीं की बात हो रही। प्लेट अथवा पट्टिका, देखिए दोनों एक ही है, प्लेट और पट्टिका। प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के आधार पर महासागरों और सागरों की उत्पत्ति की व्याख्या की जा सकती है। जब दो प्लेट एक दूसरे के विपरीत दिशा में गति करती हैं तब इनके मध्य में रिक्तता आ जाती है और यह रिक्तता निरंतर बढ़ती जाती है और महासागरों का निर्माण होता है। अब आप देखिए कि दो प्लेटें हैं मान लीजिए, और ये प्लेटें एक दूसरे के विपरीत जाएंगी तो आप देखिए बीच में जो खाली स्थान रहेगा इसी से बाहर सागरों का निर्माण रहेगा, इसी में पानी भर गया। कहने का मतलब समुद्र नीतल प्रसरण संकल्पना का प्रतिपादन सर्वप्रथम हैरी एस ने सन 1960 में किया था। और मध्य महासागरीय कटक के सहारे बेसाल्ट का निर्माण होता है और निक्षेपित पदार्थ गुरुत्व भार के कारण दोनों ओर सरक जाता है और फलस्वरूप तली का प्रसरण होता है। वाइन और मैथ्यू ने स्पष्ट किया कि मध्य महासागरीय कटक के सहारे नीचे से मैग्मा का ऊर्ध्वगामी प्रवाह होता है, मैग्मा निरंतर कटक के दोनों ओर सरकता जाता है। और हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर के अलावा अनेक समुद्रों का निर्माण संकुचन प्लेट संचालन के फलस्वरूप हुआ है। और द्वितीय पेंजिया के विखंडन के पश्चात इनका ऐतिहासिक विकास प्रारंभ हो गया है। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में प्लेट और गतियों, प्लेट गतियों और भूगर्भिक घटनाओं की बाधाओं के बाद समुद्रों, महासागरों का वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ है, जो महासागर और आप लोग समुद्र देखते हैं। अटलांटिक महासागर की अगर हम बात करें तो अटलांटिक महासागर का निर्माण कई अवस्थाओं में संपन्न हुआ है। जब उत्तरी अमेरिका से अफ्रीका का अलगाव हुआ हो गया था, तब लेब्राडोर से यूरोप और ग्रीनलैंड संलग्न थे, मिले जुले थे। और 80 मिलियन वर्ष पूर्व लेब्राडोर से ग्रीनलैंड का या यूरोप पृथक हो गया और फलस्वरूप लेब्राडोर से ग्रीनलैंड तथा यूरोप पृथक हो गया और फलस्वरूप लेब्राडोर समुद्र का निर्माण हो गया। और 60 मिलियन वर्ष पूर्व रो, रोकॉल पर्वत, रोकॉल पठार ग्रीनलैंड से अलग हो गया। और उत्तरी अमेरिकन प्लेट पश्चिम की दिशा में अग्रसर थी। मध्य एवसीन युग तक उत्तरी अटलांटिक और लेब्राडोर समुद्र का विस्तार हो रहा हो रहा था। एक दूसरे से दूर जाएंगे, बीच में जो रास्ता रहेगा, जो जगह बचेगी उससे। और 700 मिलियन वर्ष पूर्व नवीन महासागरीय बेसिन का निर्माण, 500 मिलियन वर्ष पूर्व दोनों किनारों पर माथोजियोक्लाइन और यूजी यूजी क्लोइन का निक्षेप, 400 मिलियन वर्ष पूर्व यूरोपियन और अमेरिकन प्लेट का एक दूसरे की ओर अग्रसर होना, अटलांटिक महासागर के निर्मित होने की प्रक्रिया और अपलेशियन की निर्माण प्रक्रिया आरंभ होना प्रारंभ होना, 300 मिलियन वर्ष पूर्व अटलांटिक का पूर्ण बंद होना और अपलेशियन और हर्सिनियन पर्वतों का निर्माण हो, पूरा होना, 150 मिलियन वर्ष पूर्व यूरोपीय प्लेट और अमेरिकी प्लेट का एक दूसरे के विपरीत गतिशील होना और अटलांटिक महासागर का पुनः खुलना। वर्तमान स्थिति जिसमें अटलांटिक महासागर का पूर्ण विकास है जो देखते हैं। तो आप लोगों ने देख लिया कि किस तरह से महाद्वीपीय महाद्वीपों का निर्माण हो गया। आप देखिए जिस तरह से महा महासागरों का निर्माण हो गया, पर्वतों का पठार पर्वतों का निर्माण हो गया, ठीक है। तो प्लेट विवर्तिक सिद्धांत भी हो गया, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी भी आपकी हो गई है। और विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा और आपको विस्तार से और अंदर से मालूम चलेगा इसके बारे में, ठीक है। कोई सवाल हो आपका, सुझाव हो मेरे लिए, कुछ और अच्छा किया जा सकता है इन क्लासों में, तो आप लोग ज़रूर अपने सुझाव दिया करिएगा, सलाह दिया करिएगा, ठीक है। अगली क्लास में हम लोग महाद्वीपीय विस्थापन के बारे में पढ़ेंगे। ये भी टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन हर साल इससे भी आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, महाद्वीपीय विस्थापन।